कभी मैं बोलू, कभी तुम कहो तुझको बादो ना बना दे तो नमस्कार दोस्तो कैसे आप सभी राजय बाबू नई शरा यूटूब चनल की पुरानी भूली विसरी यादों के एक और नई वीडियो में आप सभी दर्सकों का बहुत-बहुत भागत है बहुत-बहुत वेलकम है दोस्तो जब-जब हम नभ्य के दसक की बात करते हैं तो दोस्तो विना संगीत के हम रह नहीं सकते क्योंकि हमारे मनोरंजन का एक ही सादन जो की बहुत अच्छा था वो था ओडियो कैसिट और कैसिट पिलियर तो आज के वीडियो में जो अभी आपको मैंने थोड़े-थोड़े गानों की जल्कियां सुनाई ना उस फिलिम का नाम है लमहे जिसमें अनिल कपूर जी मुख भूमिका में थे गाने इसके बहुत ही अच्छे थे जैसे की मोरनी बागा में नाचे यादी रात्मा बहुत ही प्यारा गाना था यह और भी इसके गाने अच्छे थे तो आज के वीडियो में हम करने वाले हैं एचमी कंपनी पर लेना और दोस्तों हमारे चैनल पर एक फंक्शन और एड हो गया है जो कि आप नीचे देख रहा होंगे उसमें लिखा है थैंक्स जैसे लाइक डिसलाइक के बगल में हुआ थैंक्स तो उस पर भी किलिक करकर हमारे चैनल का आप सयोग भी कर सकते हैं और आपकी पसंद की को आई लमहे फिल्म का ओडियो कैसिट रिव्यू तो दोस्तों फाइनली हमारे पास लमहे फिल्म की दो ओडियो कैसिट हैं एक है सिंगल दूसरी है कॉम्बो कॉम्बो भी दोस्तों बहुती सांदार है जो की है चांदनी के साथ में और चांदनी फिल्म में भी बहुती प्या सानबे में आई थी इसके गाने बहुती सांदार थे तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं लम्हे फिल्म की माश्टर कैसिट जो की एच एमबी के बैनर तले आई थी यह देख लीजिए बहुती पुरानी कैसिट है दोस्तों कैसिट देखकर आपकी पुरानी याद है जरूरी ताजा हो जाएंगी तो इसमें दिखा हुआ है यसराज फिल्म्स लम्हे इसके म्यूजिक था दोस्तों सिब हरी का और लिरिक आनंद बक्सी के थे और यह देख सकते हैं एच एमबी के बैनर तले आपको देख रही होगी आनिल कपूर और इसमें स्री देवी भी आपको दे और यह देख सकते हैं आप ग्रामोफॉन कंपनी ओफ इंडिया लिमिटेड एच एमबी और यह और इसमें बहुत सारी जानकारी इसमें लिखी हुई है चलिए गानों की बात करते हैं दोस्तों गाने कैसे हैं और गाने तो बहुत अच्छे हैं आप जानते हैं बहुत साल इस फिल्म को आए हुए और आपने भी लगबग उस दसक में इसके गाने सुने होंगे और आज भी ऐसा मेरा मानना है कि आप सुन रहे होंगे फिर भी आपकी यादह के लिए मैं सबसे पहले गाना बताना चाहूंगा तो चलिए दोस्तों हम गानों की बात करते हैं तो साइ डिसरा गाना बहुत बहुत अच्छा है दोन इसमें की ल सपर की आवाज अब हम बात करेंगे साइड वी की और साइड उस तो फ्रैक आउट और इसमें पैमिला च्प्ड़ा और सुधेस बहुंसले की आवाज में हैं दूसरा ब्हूल गया ल सुरेज बाट करकी में और दो पिजरा गाना है दोस्तों बहुती सुपरेट गाना है मेघारे मेघारे और लता मंगेशकर और इलार उनकी आवाज में और जो पांचवा है वो मुवमेंट और पैसन है जो इस प्रकार इसमें गाने दिए हैं लमे फिल्म की आडियो कैसेट का कबर आप देख सकते हैं बहुत प्रकार के दिख सकते हैं लंब है और चांदनी का कॉम्बोह यह रही है मास्टर और निस इसमाने लिखे हुए आप देख सकते हैं यहां पर चलिए अंदर से दिखाता हूं आपको यह कैसेट होसे दोस्तों को बहुत सारी याद़ जुड़ी होई हैे जब कभी देखते हैं यहां पर देख सकते हैं आप लम्हे के गाने हैं और चांदनी के भी गाने हैं सारी जानकारी इसमें लिखी हुई है तो चलिए दोस्तों इस फिल्म की हम बिस्तरत जानकारी लेते हैं और इससे जोड़े कुछ अनॉन फैक्ट भी जान लेते हैं लेकिन उससे पहले सुनते हैं इसके गानों की जल्कियां या हो सका है तो मुजिकल टेलर भी सुनाओंगा तो चलिए सुनते हैं में जारे पीशा देखा जारे तो चलियां जैंगा जेंगा तो चलिए जेंगा जोड़ी आजरे जिए जारे जारे जिए टीनी नियो ना उड़ा दे तो के लिए लमहे उनीस्सो इनक्यांबे में आई एक रोमान्टिक और ड्रामा फिलिम थी इस फिल्म में हमको मुख पुमिका में नजर आए सिरी देवी, अनिल कपूर, बहीदा रहमान, अनुपम केर, डिप्पी सागू, मनुहर सिंग, ललित तिबारी एंड दीपक मलहोतरा इसके डारेक्टर यस चोपडा थे, प्रोडूसर भी इसके यस चोपडा, और स्टोरी इसकी हनी इरानी की थी, डायलोग से राही मसूम रजा के थे, म्यूजिक से भारी का था, और लिरिक आनंद बक्सी के थे, और इसकी रिलीजिंग डेट थी 22 नवंबर 1991, और ये एक दोस् इसरी बार डबर रॉल निभाया था, इससे पहले उन्होंने गुरू और चालवाज फिल्म में भी डबर रॉल निभाया था, फैक्ट नमबर दो, इस फिल्म में पूजा यानि सिरी देवी और कुबर जी यानि अनिल कपूर की जो लब स्टोरी दिखाई गई थी, बोल यो कैसिट आपको दिखा रहे हैं, क्योंकि कुछ फिल्में ऐसी होती हैं, जो गानों की बज़े से चलती हैं, उन्होंने से ही एक फिल्म थी लम है, फैक्ट नमबर तीन, इस फिल्म का इंगलिस में टाइटल इंडियन समर रखा गया था, फैक्ट नमबर चार, इस फिल्म म को बाद में मना कर दिया था, और जैकी सराप ने भी अपनी बिना मूचों वाली फोटो येस चोपडा को भीजी थी, लेकिन फिर भी येस चोपडा ने जैकी सराप का लुक कुछ पसंद नहीं आया था, फिर अंत में उन्होंने अनिल कपूर को साइन किया था, फैक्ट नम आज का वीडियो आपको अच्छा जरूर लगा होगा और लम्हे फिलिम की ओडियो कैसिट देखकर आपकी पुरानी भूली विसरी यादें जरूर ही ताजा हो गई होगी, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करना, और दोस्तों आपकी वो कौन सी ओडियो बहुत बहुत थैंक यू बहुत बहुत धन्नवाद